हेलो गाईज तो ये है संजेवन पाइट टू और आज मैं आपको दिखाऊगा संजेवन माउंटेंज और संजेवन लेक और गाईज मैं इस हॉंट्रिट फोरेस्ट का पूरा सच बताऊगा आपको तो चलो गाईज वीडियो को शुरू करते हैं तो गाईज पाइट वन में मैंने आपको इस से पहले का आदा जंगल दिखा दिया था लिंक डिस्क्रिप्शन में है देख लेना और गाईज अब हम वही से स्टार्ट कर रहे है जहापर मैंने पाइट वन में लाश्ट में छोड़ा था और अब मैं जा रहो देखो सेकेंड वाले माउंटेन के उपर संजीय बनके यो आज़े रितिक तुभी आजा तो गाईज हम सेकेंड वाले माउंटेन के उपर आ गए और यह देखो मैं आपको यहाँ से चारो साइड का व्यू दिखाता हूँ यह देखो गाईज कितना अच्छा लग रहा है और इस साइड देखो नीचे खाई है और यह देखो मैं का खड़ा हूँ तो गाईज अब हम जा रहे है तीसरे वाले पार्ड के उपर यहाँ पर गाईज तीन माउंटेन है सन्यवन में दो तो मैंने आपको दिखा दिये पहले वाला पार्ट वन में दिखा दिया था second वाला दिखा दिया अब हम जा रहे है third वाले के उपर तो guys अब ये scene देखना ध्यान से रितिक मेरे पास आया और उसने ना camera outside कर दिया था और ये देखो shadow में ऐसा लग रहा है कोई और आया मेरे पास बट ये रितिक था और वो मुझे दिखा रहा था कि 4K में है वीडियो या 1080 में है तो guys अब हम चले गए आगे ठैड़ वाले mountain के उपर और रितिक देखो पहले दिखाएगा दोनों साइड खाई है हम खत्रों के खिलाड़ी बन कर जा रहे हैं यहां से और बाकी guys रितिक मेरे से ज़्यादा थक गया था बिकोज मुझे तो आदत है ऐसे पाड़ों पर ना मतलब पाड़ है यह तो जंगल है चोटा सा मुझे आदत है guys traveling करने की मैं पहले से vlogging करता था और ऐसी वैसे जगह गूमता रहता था बट इसको आदत नहीं है इसलिए यह मेरे से बहुत जादा थक गया और इसने बहुत hard work किया यार camera पकड़ कर देख रहे हो guys कितने अच्छे अच्छे scene ले रहा था मेरे यह credit by रित्तिक so guys अब हम आगए है ठर्डवले mountain के उपर और यह देखो guys top पर है अभी हम और यहाँ से view देखो कितना अच्छा आ रहा है पूरा संजयवन दिख रहा है चारो side पेड़ पो धे और यह जब का आया है यहाँ पर बस बात ही कर रहा है फोन पर और उपर देखो guys plane के आवाज आ रही है वह आ गया plane तो चलो guys अब हम पाड़ों से नीचे चलते है तो guys अब मैं आ गया यह संजयवन के पाड़ों के नीचे उतरते ही back side में guys यहाँ पड़ना एक दरगा है रुको मैं आपको दिखाता हूँ यह देखो guys यहाँ पर भी कुछ है और इस side है guys दरगा यह देखो तो guys मैंने shoes पहने हुए थे इसलिए मैं आगे नहीं गया बस मैंने बाहर से ही माथा देख लिया तो चलो guys अब हम चलते हैं यहाँ से संजयवन की लेक की side तो guys part 1 में मैंने आपको दिखाया था दो रास्ते पहले हम गयते उस side संजयवन के पाड़ो पर अब हम जाएगे इस side संजयवन की लेक की side तो चलो guys चलते हैं तो guys थोड़ी आगे आने के बाद यह देखो यहाँ पर तो पूरा public area है देखो guys कितने सरे लोग हैं यहाँ पर मतलब guys संजयवन में अगर आप mountains के उपर जाओगे न उस side तो guys महाँ पर फिट भी थोड़ा संसान एरिया है बट लेक की side तो guys बहुत सरे लोग हैं यहाँ पर बट guys जो mountains वाली side है ना उस side थोड़ा risky है के ले जाना और couples का जाना because guys मैंने part 1 में भी बताया था आपको कि अगर हम उस side जाते हैं और वहाँ पर कोई ऐसे लोग मिल गए जो हमारा first phone सबको छीन लेगे तो वहाँ पर आसपास हमें बचाने वाला कोई भी नहीं होगा guys अब हम लेग के पास पोचने वाले है और guys यह right side में अगर हम जाएगे ना तो यह वही रास्ता आ जाएगा जहांसे guys हमने start किया था part 1 में और हमें जाना है left side में तो चलो आगे चलते हैं तो Sanjay 1 की haunted story तो मैंने आपको बता दी थी part 1 में guys but अब मैं आपको बताता हूँ एक और बात यह देखो guys Sanjay 1 में कितना अच्छा view है दिन में देखो यहां का but fake haunted vloggers जो होते हैं न वो ऐसी जगा को बना देते हैं haunted place because guys वो अपनी वीडियो में किसी को भी भूत बना देते हैं और दिखाते हैं और फिर बोलते हैं यहां पर भूत है यह haunted place है मतलब guys ऐसे ही थोड़ी ना किसी की भी वीडियो में भूत आजाते हैं guys और किसी-किसी fake haunted vloggers की तो सब वीडियो में भूत होते हैं बट guys ऐसा कुछ भी नहीं होता अगर भूत प्रेत असली में भी होते हैं न यह कोई negative नर्जी होती है तो guys वो किसी की वीडियो में नहीं आएगी तो guys अब यह जो right side में रास्ता जा रहा है न यह जा रहा है गोरकनात मंदिर की side और हमें जाना है left side because guys उस side है सन्यमन की lake तो चलो चलते हैं और बाकी guys मैं यहीं बोलूगा कि आप लोग fake haunted vloggers की वीडियो पर ध्यान मत दिया करो वो अपनी वीडियो में किसी भी जगा को haunted बना देते है अपनी वीडियो में भूत दिखा देते है so finally guys अब हम लोग पोच गए है सन्यमन की lake के पास में और यह देखो guys यहाँ पर सामने एक board लगा है इसके उपर लिखा है creating awareness about environment बहुत बड़िया और बाकी guys यह देखो यह पूरा है पारक और वो सामने जो जाल है उसके पीछे है सन्यमन की लेक और यह उपर लिखा है common birds of सन्यमन यह देखो guys मैं आपको zoom करके दिखा दो तो चलो guys आगे चलते हैं यहाँ से वो देखो सामने जो जाल है न इसके पीछे ही है सन्यमन की लेक पहले मैं आपको यहाँपर दिखाता हूँ यह पिंजरा है क्या हाँ यह पिंजरा है और शैट से यहाँपर birds को रखते होगे बट अभी देखो पिंजराखाली है यह तो चलो गाईज अब हम आगे चलते हैं और यह देखो इस साइड कितना अच्छा लग रहे है यह पानी के अंदर प्लांट्स यह देखो यह देखो गाईज यहाँ पर वाइट और ब्लैक डक्स भी है और यहाँ पर मशीन लगी हुई है यह मशीन शाट से वोटर क्लीन के लि है मतलब यह कितना अच्छा विव आ रहा है यहाँ पर कितनी अच्छी जगाई यह पता नहीं कोई कैसे ही बोल सकता है इस जगा को हुंटिट प्लेस और अब हम गाईज आ गए है संजेवन के बिल्कुल लाष्ट में और यह देखो यह सामने ट्रक है न एक मिनट यह देख अब हम लग चलते हैं वापिस संजेवन से भार और आप कर देना इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब